Hello Everyone, तो सबसे पहले जय माता दी। तो करते हैं काम स्टार्ट। तो मैं बना रही हूँ अरबी। अरबी हो रही है मेरी फ्राई। अरबी फ्राई करने के बाद मैं इसे हल्की फ्राई लाल होगी तो मैं इसे निकाल लूँगी। अरबी मेरी हल्की लाल होने लगी है, जब तक मैं गूंद लेती हूँ आटा। आटा मेरा गूंद चुका है, इसे मैं बाउल में निकाल लूँगी। तो हर अरबी भी मेरी लाल हो गई है, मैं इसे भी बाउल में निकाल के साइड में रख दूँगी। अब इसमें मैं पहले डालूँगी अदरक। अदरक उसके बाद मैं इसमें थोड़ी सी डालूँगी हींग। अयान और ध्रुविका दोनों मस्ती कर रहे हैं। तो अब मैंने इसमें प्याज और हरी मिर्च डाल ली है अदरक के बाद। तो उसमें मैंने हल्का लाल करने हैं प्याज। उसके बाद मैंने डाल दिया अरबी, फिर डाल लिया मसाले। अब मैं इस अरबी को थोड़ी देर ढक कर रख दूँगी धीमी आंच पे। ये मैंने ढक के रख दी है। तो अब ध्रुविका की डिमांड है, मैं अपने लिए बना रही थी वर्नोशिली अपने और मम्मी के लिए ब्रेकफास्ट में। तो ध्रुविका कहती मैंने भी वही खानी है, बट एक प्रॉब्लम है, वो सब्जी की नहीं खाती, वो खाती है प्लेन। तो इसलिए मेरे को दोनों के लिए अलग अलग बनानी पड़ेगी, अपने लिए मम्मी के लिए एक साथ और ध्रुविका के लिए अलग। तो प्याज टमाटर डाल के ध्रुविका के लिए मैं अलग से बना दूँगी और अपने लिए वेजिटेबल वाली बनाऊँगी। वर्नोशिली हम ब्रेकफास्ट में खाते हैं, हेल्दी होती है, अच्छी होती है। तो काफ़ी दिन हो गए थे बनाए हुए, तो इसलिए सोचा आज वर्नोशिली बना लें, जो रोस्टेड आती है वर्नोशिली वो वाली। तो जब तक मसाला हो रहा है तब तक हल्का लाल होगा, तब तक मैं टमाटर कद्दूकस कर लेती हूँ। इसके बाद दो दो चीज़ें बनानी, तीन चीज़ें बन रही हैं मेरे गैस पे। एक साइड मैंने अरबी रखी हुई है, दो साइड, एक साइड वर्नोशिली का मसाला डाला हुआ है, दूसरी साइड भी सेम वही मसाला डाला हुआ है, बट क्वांटिटी थोड़ी कम है। अब इसमें थोड़े टमाटर डालूँगी, अब इसमें टमाटर डाल दूँगी और बाकी जो वेजिटेबल्स मैंने वॉश करके रखी हैं वो मैं बनाऊँ अपने लिए डालेंगे, जो मम्मी और मेरे लिए बन रही है वर्नोशिली। उसमें साथ साथ ध्यान देना पड़ेगा कि अरबी जल ना जाए। अरबी मेरी गल के रेडी हो चुकी है, तो मैंने गैस कर देती हूँ बंद। अरबी मेरी हो चुकी है रेडी। तो अब देखते हैं, नमक मसाले डाल लेते हैं जब तक, नमक मिर्च हल्दी ये तीनों चीज़ें डाल के दोनों में एक साथ डालूँगी, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो फिर एक में डाल लूँ और एक में ना डालूँ, भूल ना जाऊँ, इसलिए दोनों में मैं एक से डालूँगी। उसमें क्वांटिटी मुझे कम रखनी है ध्रुविका वाले में, क्योंकि वो छोटी है, ज़्यादा मिर्ची नहीं खाती। हमारे थोड़े क्रिस्पी बनते हैं।
तो ध्रुविका की आज फरमाइश थी कि मैंने भी वर्नोशली खानी है, जो आप खाओगे वही मैं खाऊंगी, पर मगर सब्ज़ी वाली नहीं खाऊंगी। उसके लिए मुझे प्लेन बनानी पड़ती है, क्योंकि वेजिटेबल्स बच्चों को खानी चाहिए, पर वेजिटेबल्स बच्चे खाते नहीं हैं। तो जब तक बन पानी उसका बॉयल हो रहा है वर्नोशली का, तब तक मैं बर्तन मांज लेती हूँ, क्योंकि सारा काम एक साथ हो जाएगा, किचन से फ्री होके बाहर निकलूँगी फिर। तो फटाफट बर्तन मांज के तो मेरा पानी उसका अच्छी तरह उबल जाएगा, फिर मैं उसमें डाल दूँगी वर्नोशली। वर्नोशली मेरी बन जाएगी, तो फिर हम ब्रेकफास्ट करेंगे उसी से, क्योंकि रोज़ रोज़ रोटी भी नहीं खाई जाती, तो इसलिए थोड़ा चेंज हो जाता है, कभी कुछ बना लो कभी कुछ ब्रेकफास्ट में। बर्तन मेरे धुल चुके हैं। मम्मी ने मेहंदी लगाई थी तो उसका बाउल था, वो धो रही थी मैं, बस हो गया है, वॉश हो चुका है, क्योंकि वो साइड पे रखा था, वो मैं भूल गई थी धोना, तो मैंने बाद में उठाया। तो अब सब बर्तन धुल चुके हैं। अब इसके बाद मैं डाल दूँगी पानी, अच्छी तरह बॉईल हो चुका होगा वर्नोशली का, और सब्जियाँ भी गल चुकी होंगी। तो मैं अब चेक करती हूँ, देखती हूँ क्या रिज़ल्ट है उसका। पानी अच्छी तरह बॉईल हो चुका है, तो मैं इसको थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ। पानी थोड़ा सा सूखेगा, बॉईल होगा अच्छी तरह, तो इसमें डालेंगे वर्नोशली। ऐसे डालेंगे तो पानी पानी रह जाएगा। अब मेरी वर्नोशली बनकर रेडी है। ये वेजिटेबल वाली वर्नोशली है, प्लेन मैंने मतलब ध्रुविका को दे दी, वो दिखाना भूल गई आपको, उसमें वेजिटेबल्स नहीं हैं। काफ़ी दिन हो गए थे फ्रिज साफ़ नहीं किया था, बहुत गंदा हो रहा था, तो सोचा फ्रिज साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि फ्रिज में डीफ्रोज़ करो पानी भी हो जाता है और दूध भी गिरता है और थोड़ी सब्जियाँ भी गिर जाती हैं, बहुत गंदा हो जाता है। तो वैसे तो टाइम मिलता नहीं है, बच्चे घर पे हैं, थोड़ा आराम से करना कर लेते हैं, वरना जल्दी जल्दी बच्चों को स्कूल भेजने के बाद तो पता ही नहीं चलता, दोपहर भी हो जाती है। तो फ्रिज साफ़ कर लिया, कर रही हूँ मैं, बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा था।
लोग सोचते हैं हाउस वाइफ को कोई काम नहीं होता, घर बैठती हैं और सिर्फ पूरा दिन, पर ये उनसे पूछो कितना काम होता है। एक हाउस वाइफ पे कितना मतलब काम करना होता है, घर का सारा कुछ देखना होता है, बाहर का, बच्चों को सब कुछ देखना होता है। नीचे वाले डब्बे भी दालें हम सब फ्रिज में रखते हैं क्योंकि गर्मी का टाइम है, हमारे मतलब दालें वाले सब फ्रिज में ही होती हैं। सारा फर सामान मैंने फ्रिज में रख दिया है। तो अब नीचे का डब्बा गंदा हो रहा था जिसमें सब्जियां रखते हैं, तो मैंने सोचा वो भी निकाल के साफ़ कर दूं, पूरा फ्रिज साफ़ हो जाएगा। ये देखिए डब्बा कितना गंदा हो रहा है। इसमें जल्दी जल्दी उस टाइम डाल तो देते हैं सारी वेजिटेबल्स, पर बाद में सारा देखना पड़ता है। फ्रिज मेरा अंदर से पूरा साफ़ हो गया है।
तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट। और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। तो तब तक के लिए कल मिलते हैं आपसे, बाय, गुड नाइट।